हाय दोस्तों, रोजगार बुलेटिन में आपका स्वागत है और आज मैं आपको दो खबरें बताऊंगा जिसको सुन के आप एकदम हिल जाएंगे, आपके पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक जाएगी। लेकिन अभी तक अगर आपने हमारे Whatsapp Group और Telegram Group को ज्वाइन नहीं करा है तो तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके ज्वाइन कर लीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ और नोट्स की जानकारी आपको मिलती रहे। देखो, सबसे पहली खबर आज की ये है कि अगर आप किसी भी ग्रुप पे हैं, मेरे ही Telegram Group पे हैं, तो ये स्क्रीनशॉट आज आपको खूब देखने को मिला होगा जो कि एक ईमेल का है जिसके अंदर लिखा हुआ है कि पहले EMRS का जो पेपर था वो 7, 8, 14 और 15 अक्टूबर 2023 को होना था, लेकिन अब वो होगा 9, 10, 16 और 17 दिसंबर 2023 को। और आप देखिए कि इसके नीचे यहाँ पे एक लिंक दिया गया है जिसको छुपा दिया गया है। मैं आपको बता दूं कि ये पूरी तरह से फेक है। फेक इसलिए है क्योंकि आप देखिए इसके सीटेट यूनिट लिखा हुआ है रिगार्ड्स में। अब आप मुझे बताओ सीटेट यूनिट वाले को EMRS में क्या दिलचस्पी है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि हमने तो फॉर्म नहीं भरा है, लेकिन जो हमारे साथ स्टूडेंट हमारे पेड बैच में तैयारी कर रहे हैं उन्होंने बताया सर हमें कोई ईमेल नहीं आया है इस तरह का और ये पूरी फर्जी खबरें हैं। आपको बताना चाहूँगा जिसने भी ये फेक ईमेल बनाया है उसने बहुत ही कम पढ़ाई कर रखी है और उसका पेपर निकलना एकदम इम्पॉसिबल है, वो पेपर नहीं निकाल पाएगा। भाई अगर तुम इतनी ख़राब एडिटिंग करते हो और तुम इतनी ख़राब इंग्लिश लिखते हो तो तुम्हारा पेपर नहीं निकल पाएगा, जिस किसी ने भी ये स्क्रीनशॉट चलाया है। दोस्तों आज की दूसरी खबर है योगी आदित्यनाथ जी के बारे में। उन्होंने कहा है प्रदेश में यानी कि उत्तर प्रदेश का युवा जो है पहले नौकरी करने के लिए मुंबई, कलकत्ता, बेंगलुरु आदि शहरों में जाता था, लेकिन अब उसे प्रदेश में ही रोजगार के साथ जोड़ा जा रहा है। तो मैं योगी आदित्यनाथ जी हमारे आदरणीय हैं, हमारे मुख्यमंत्री हैं, तो मैं उनको एक स्टोरी सुनाना चाहूँगा। आज से लगभग साढ़े दस साल पहले की बात है, मैं ट्रेनिंग पे ग्राउंड पे जाया करता था रनिंग के लिए। वहाँ पे कुछ घास उगी हुई थी, तो मेरे ट्रेनर ने मुझसे बोला इस घास को अपने हाथों से उखाड़ दो, लेकिन मैंने क्या करा, पास में पड़ी एक कुल्हाड़ी से उस घास को उखाड़ने लगा। और जाहिर सी बात है मुझे कुल्हाड़ी चलानी तो आती नहीं है, तो वो कुल्हाड़ी मेरे पैर पे लग गई, मेरा पैर कट गया और उसके बाद मैं कभी ट्रेनिंग पे नहीं जा पाया और उसके बाद वो ट्रेनिंग छूट गई। तो कहने का मतलब ये है कि कुल्हाड़ी मैंने अपने पैरों पे मार ली। तो योगी जी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि सर जो काम मैंने करा था, जो बेवकूफ़ी मैंने करी थी, वो आप मत करिए, अपने ही पैरों पे कुल्हाड़ी मत मारिए। आपको तो पता ही है कि आपसे मेरे कितने अच्छे संबंध हैं। योगी जी को बताना चाहूँगा 2017 में जब आपकी स-, आ, सरकार नई नई आई थी तो आप देखिए कि आपने ही ट्वीट करा था और उसके बाद आप देखिए यहाँ पे चीफ मिनिस्टर योगी हैं, यहाँ पे आप देखिए कि इन्होंने मुझे बुलाया था बाकायदा, और ये दिनेश शर्मा जी हैं, आप नीचे देखिए उस, उस समय के डिप्यूटी सीएम थे ये।
अब देखिए कि आपके साथ जो है मेरे बड़े ही अच्छे रिलेशन हैं और जाहिर सी बात है मैं बिल्कुल नहीं चाहूँगा कि आने वाले लोकसभा इलेक्शन में आपका कोई भी नुकसान होए। तो मैं तो यही चाहूँगा कि भाई आपका भला होए, आपकी बीजेपी पार्टी का भला होए। तो आप तो देख सकते हैं क्योंकि आपने मुझे अपने यहाँ बुलाया था, इन्वाइट करा था, और अगर आपने मुझे इन्वाइट करा था तो जाहिर सी बात है कि मैं आपका अच्छा ही चाहूँगा, आपका बुरा नहीं चाहूँगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं इन्वाइटेड था और मैं बिल्कुल नहीं चाहूँगा कि आपका कुछ भी बुरा हो। तो जो कुल्हाड़ी पैर पे मैंने मार ली थी वो आप ना ही मारें तो ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो वैकेंसीज निकालिए, क्योंकि बिहार सरकार ने अच्छी खासी वैकेंसीज निकाली हैं टीचिंग डिपार्टमेंट में, और ऐसा नहीं है कि उत्तर प्रदेश में ज़रूरत नहीं है टीचर्स की। तो आप भी इस बात को जानते हैं, नया आयोग बन ही रहा है, आप लोग मेहनत कर ही रहे हैं, तो उम्मीद करते हैं कि हमारे उत्तर प्रदेश में भी बहुत जल्द टीचिंग में वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। आज की यही दो खबरें थी। सबसे पहले तो मुझे आपको ये बताना था इस वीडियो के थ्रू कि EMRS का कोई भी डेट अभी नहीं आई है। आप लोग आराम से शांति से तैयारी करें। जो लोग भी तैयारी करना चाहते हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे Telegram Group और Whatsapp Group पे ज्वाइन हो सकते हैं। हमने सारे ही नोट्स प्रोवाइड करें हैं। अगर आपको नोट्स की कोई भी जानकारी चाहिए तो दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।